एक मिलिनियर जिसको बिजनेस में प्रॉल्म आ रही थी उसे लड़की पसंद आई उससे वो शादी करता है तब भी बिजनेस में एक आदमी ने उससे धोका किया उसकी वाइफ कुछ भी खोना नहीं चाहती थी इसलिए वो मिलकर उसका मर्डर कर देते हैं क्या आप इसके बा प्लीज इसे लाइक कर दीजे अभी नागसी देरी के इस में चाहन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारा में क्यारेक्टर जिसका नामे जॉज ये अपने फ्रेंड के साथ शिकार पर आया हुआ था जॉज का सबना है कि उसे एक पैंथर को मारना है गैलव जो है एक बहुत ही अमीर बिजनेसमैन होता है ये जब घर पर आया तो हम देख सकते हैं कि उसके साथ इंटिमेट हो जाता है इस सर्वन के साथ एक और आदमी था जो सर्वन को लाइक करता है उसे उस सर्वन का यह सब करना अच्छा नहीं लगता इसके बाद हम जॉज को का काम पर देखते हैं वो भी अपनी वर्कर्स की तरह उनके साथ ही काम करता है उसका पार्टनर उसके पास आया पैंक एक नोटिस आई हुई थी उन्होंने लिया हुआ लोन अगर पे नहीं किया तो इस सब को जो सीज कर सकते हैं जॉज कहता है कोई भी प्रॉलम नहीं मैं जा चला कि मार्केट क्रेश की वज़े से उसने जो स्ट्रॉक एजो कोलेटरल रखे थे वह अब एक्सपार हो चुके है इसी वज़े से उसे किसी और तरीके से लोन पे करना था उसकी आफरिका में गलाइंड है पर यह बेशने से वो मना करता है उसका ड्रीम है कि वहाँ जाकर हो रहेगा अपनी ड्रीम को इस तरह से वो बेज नहीं सकता नेक्सेन में अपने फ्रेंज के साथ एक होस रेज देखने के लिए आया हुआ था उसकी फ्रेंड उसे कहती है अगर तुमने तुमने तुमारी एस गर्फरेंड से शादी कर लियो थी तो यह पैसों का कोई भी प्रॉलम नहीं रहता अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ तुमें सेंसिवल करना चाहिए इस तरह के से पहाड़ों में जाकर हूर्स तोड़ना ये कोई सही बात नहीं जोज कहता है कि मैं सब कुछ ठीक कर रहा हूँ कोई भी प्रॉलम नहीं है तब यूस ने हॉल्स में डेथ हो गई थी जब सब लोगों ने इन्हें बचाने की कोशिश की तो सिर्फ सेरेना पूरी एसेश में भरी हूई उन्हें मिली तीन दीन तक वो वही घूम रही थी जोज पूरी तरीके से से शेरेना से अट्रेक्टेड हो गया था जब वो राइड करते हुए आगे जा रही थी तो वो भी उसके पीछे भी जाता है थोड़ी देर बाद सेरेना रुक कर उसे पूछ लेती है तुम कर क्या रही हो जोज कहता है तुमारे पास आकर अपने आपको इंटर्डूस करना चाहता था एक दूसरे का नाम बताते है जोज ने का मुझे लगता है कि जाउज के उपर के लोन को पे करने के लिए सरेना अपनी सारी प्रॉपरटि बेच कर उसे सब पैसे दे देती है जॉज मानने लगया है कि सेरेना उसकी बिजनेस की पार्टनर है घर आने पर जॉज जिस सर्वन्ट के साथ इंटीमेट होता है यहने देख रही थी सरेना को पता चला जो ऑज एक्स्पेंड करना चाहता था पर सेरेना कहती है मेरी तुम्हारी लाइफ में आने से पहले तुमने जो भी किया ये सब कुछ मुझे नहीं जानना अब सब कुछ परफेक्ट है उसे हिल से वो कहा रहने वाले है ये सब दिखाता है सेरेना को ये बहुत ही ब कि उसके लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट है तो वो भी इसके लिए मान गई उगहती है मुझे लगा था तुम्हारी जैसा मुझे कोई नहीं मिलेगा उसके साथ बहुत ही खुश थी गर पर आने की बात वो देखते है कि अभी अभी एक कोवर कर को एक सापने डस लिया था स सेरेना कहेती है कि मैं जहाँ पर रहती हूं वहाँ पर हमारे पास एगलज होते हैं उसने एक को मार डालता है मैनेजर कहता है हमारे पास यहां कोई भी एगल नहीं सेरेना ने का तो हम इंपौर्ट कर लेंगे आते ही सारा control ले रही थे इसी चीज़ को उसने dinner के बाद meeting में किये जोज, उसका manager Serena ये सब बात कर रहे थे जोज Serena से पुछता है तुमें हमारे काम के बारे में क्या लगता है Serena ने का जो काम तुमने 9 मन में किया वो हम 6 मन में भी कर सकते है जॉज मैनेजर को समझाता है, इस सेरेना भी हमारी पार्टनर है उसे तुम उसी तरीके से ठीट करना रात में जॉज और सेरेना यह दोनों इंटीमेट हो जाते हैं अगले दिन जॉज ने अपने सब लोगों से कहा, इस सेरेना भी मैनेजर की तरह ही पावर में है उसकी सब बाते तुम्हें सुननी पड़ेगी मैनेजर को ये बात खटक जाती है काम पर आने के बाद एक वरकर को वो ट्री किस तरह से तोड़नी है ये भी बता रही थी ये वक्त हमारा 90's का है तो आदमियों को कोई ओर्डर करे ये ज़रा अजीब था सेरेना यहाँ पर गैलोवे से मिली गैलोवे वही है जो जॉज के साथ शिकार पर जाता है उसे मिलने के बाद उसने उसका टैटू देखा सेरेना समझ गई कि जेल में जाकर आया है इसका रीजन वो बुशती है तो गैलोवे कहता है मैंने एक आत्मी को मारा था सरेना थोड़ा भी किसी से भी नी डरती वो बहुत ही ज़ादा confident होती है इसके बाद town में meeting हो रही थी कुछ government officials, George और environment को बचाने वाले लोग चाहते थे कि जंगल की जगा पर एक park बने जिससे ही इसकी beauty maintain रहे किये George इसके खिलाफ है तो बहुत सारे लोगों का job चला जाएगा वो अच्छा pay करता है सब कुछ बहुत ही perfect है सारे लोग उसकी favor में भी थे तो George इसमें जीत कया उसके land पर कोई भी park नहीं बनेगा थोड़े दिन कुजर गए और Serena a pregnant थी George ने खुशी से उसे हवा में उठा लिया इन्होंने जो इगल को मंगवा हुआ था ये भी वहाँ पहुच जाता है Serena कहती है इस इगल को सिर्फ में ही कंट्रोल करूंगी सारे आदमियों को पता चलना चाहिए इगल को कंट्रोल करने वाली एक लड़की है उसने उसे ट्रेन किया इगल की उड़ने की फर्स टेस्ट हुई Serena ने कहा जैसे ही प्रे मूव होगा इगल उस पर जड़ब मार देता है कोई भी उसे बच नहीं सकता एक साब को इगल ने पगड़कर मार डाला इनकी सारे वरकर्स Serena के लिए जीर अप करने लग गए एक दिन मैनेजर जॉज से बात करता है वो कहता है जो लोग पार्क बनाना चाहते है इस लैंड के लिए वहां बहुत सारे पैसे देने के लिए रेडी है हमारे पास आफरीका जाने के लिए इतने पैसे नहीं तो लेकर हम जा सकते है जॉज इसके लिए मना कर देता है उसकी लैंड वो सेल नहीं करना चाहता मैनेजर को Serena भी अच्छी नहीं लगती तो जॉज ने उसे समझाया क्यों हमारी पार्टनर है यह तो मैं accept करना पड़ेगा रही बात पार की तो government officials को जाकर bribe देने का काम वो मैनेजर को देता है मैनेजर यही करने के लिए क्या हुआ था तब ही एक police ने उसे रोक लिया वो कहता है मेरे पास तुमारे ले एक deal है इसके बात मैनेजर George के पास पार्क बनाने वाले लोगों को लेकर आया वो उसे land के लिए 400,000 डॉलर्स देने वाले थे George कहता है अगर मैं इसे sale करूंगा तु 1,000,000 डॉलर्स के लिए उसके land की valuation इतनी कभी भी नहीं है उसने गा तुम लोगों को मेरी जरुरत है और मैं sale नहीं करना चाहता अगर buy करना है तो इसी price पर करना पड़ेगा ये meeting वो यहीं खतम कर देता है George फिर Galloway के साथ शिकार करने के लिए आया हुआ था George को अपने manager पर शक जाता है उसने Galloway से पूचा क्या manager का कोई और place है जहाँ पर वो meeting कर सकता है Galloway को पता था तो George और वो यहाँ जाकर आये George ने देखा कि उसकी land का map यहाँ था बहुत सारे लोगों ने meeting की थी इसके बारे में George ने manager को confirm किया manager गहता है अब वो तुमें 450,000 डॉलर्स देना चाहता है George किसी भी हालत में land sale नहीं करना चाहता घहता है जब तक मैं मानूंगा नहीं तब तक तुम इसे sale नहीं कर सकता है अगर इन्हें ब्राजिल जाना होगा तो और दो साल लगने वाले हैं और manager इतना रुक नहीं सकता manager ने उसे धम की थी अगर तुमने land sale नहीं की तो जो भी illegal चीज़े तुम करते हो government officials को bribe करना ये सब चीज़े में court में बता दूँगा सब कुछ तुमारे हाद से चला जाएगा manager भी इसमें involved था पर उसे कोई भी सजा नहीं होगी क्योंकि उसने police officer के साथ मिलकर deal की है जोज इस पर बहुत ही गुसा हो गया पर वो वहाँ से चला जाता है कुछ कर भी नहीं सकता रात में सारी situation उसने सेरेना से कही इसके बारे में उसे कोई भी आईडा नहीं था सेरेना भी किसी भी हलत में अपना future secure करना चाहती है यह दोनों मिलकर फिर plan मनाते है अगली दिन जोज मैनेजर उसके सब कोवरकस यह मिलकर hunting के लिए गए हुए थे मैनेजर जब शिकार कर रहा था तो जोज ने उस पर gun point की जोज को एक moment में यह सब बहुत गलत लगा वो अपनी gun रख रहा था तो भी मैनेजर ने अपनी gun उठा ली वो जोज को मार डालता इसी वज़े से जोज ने मैनेजर को मार डाला यह सब एक आदमी ने देख लिया था वो जोज के लिए काम करता है तो कुछ भी बात नहीं बताता पुलिस आने पर उनने एक ही चीज़ कही कि वो उसकी रेंज में आ गया था और गलती से उसकी डेथ हो गए जिसने सब कुछ देखा था उसका नाम है कैंबल कैंबल भी जोज की फेवर में बात करता है जोज बीचार डिस्टब था सेरेना उसे कहती है उसने तुमें बिट्री किया था तुमारे पास कोई भी ऑप्शन नहीं था जिस सर्वन के साथ जोज इंटिमेट होता था वो प्रेंगनांट हो चुकी थी अमने बेबी को लेकर फिर से इस टाव में वापस आती है सेरेना नहीं से देखा और वो गुस्सा हो गए नेक सीन में जोज सेरेना को नहला रहा था उसकी बोड़ी पर एक सकार है जो फायर साया था सेरेना कहती है मैं बहुत छोटी थी मुझे काम करने के लिए सुबा जल्दी उटना पड़ता था जब फायर लगे थी तो उट चुकी थी बहुत ही ज़ादा डर गे तो इसी वज़े से वहाँ से भाग गे वो अपनी फैमिली की चीके सुन रही थी है पर कुछ भी कर नहीं पाई बाद में उसे इस चीज का बहुत पच्टा हुआ कि उसने अपने फैमिली को हेल्प नहीं किया उसने तब से डिसाइड किया है यह जिससे वो प्यार करती है उसके लिए कुछ भी कर सकती है जॉज को बता चला कि उसकी सर्वन फिर से टाउन में आ चुकी है कैम्बल उसके पास आकर कहता है कि उससे तुम्हें जॉब देना चाहिए वो प्रेंगनट हुई इसमें उसका कोई भी फॉल्ड नहीं था जॉज ने जाकर उसे जॉब दे दिया यह बेटा उसका यह है तो उसका नाम बुझता है उसका नेम जेकब यह बाइबल से रखा हुआ था यह जॉज को बहुत अच्छा लगा सेरेना से इस सरवन के बारे में जॉज ने बात की तो उसे भी कोई भी प्रॉल्म नहीं था इस सरवन को अपनी बेबी के साथ जॉज जब देखता है तो हमें इसा इमोशनल हो जाता है थोड़े थोड़े पैसे अपने बेटे के लिए निकाल कर रखता है और सेरेना की डिलेवरी पास आ रही थी बेबी किक भी करने लग गया था जो आज एक्साइडेड हो कर अपने बेबी के लिए क्रीप बनाता है सब कुछ बहुत ही परफेक्ट था एक दिन काम पर एक्सिरेंटली कैलावे का हाथ टूट गया सेरेना जल्दी से भाग कर उसके हाथ पर सकाव वेगरा बान दिया जिससे वो अपना हैंड डूज ना करे होरस तक राइड करते हुए उसे वो गाड़ी तक लेकर आई रात में सेरेना को पेन होने लग गया था प्रिंगनसी के वक्त होरस राइडिंग नहीं करने चाहिए थी ये दर्द उसका बढ़ने लगता है उसका मीस कैरेज हो गया जॉज को से बहुत सारा बलड देना पड़ा उसने उसे का अब हमें फिर से बेबी हो नहीं सकता ये दोनों बहुत रोए घराने के बाद जॉज ने जो भी क्रीव वेगरा बनवाई थी ये सेरेना देखकर बहुत ही डिस्टब हो जाती है जॉज भी इसे तोड देता है मैनेजर हमेश सब सरवन को पेई करने का काम करता था अब उसकी जगापर कैमबल एक काम समाल रहा था उसने तीजोरी देखी जॉज में जॉज की सब नोटबूक से अगर ये नोटबूक पुलिस को मिल गए तो जॉज जेल में जा सकता है जॉज ने जो किया ये कैमबल को सही नहीं लगता तो डारेकली पुलिस के पास चला गया थोड़ी दिन गुजर चुके थे तो जॉज सेरेना को अच्छा फील कराने के लिए एक पार्टी में लेकर आया एक ब्यूटिफुल जा उसे ड्रेस देता है पर सेरेना यहाँ पर बहुत जादा ड्रिंक कर लेती है बेबी के जाने के बाद वो बहुत ही जादा डिस्टरब थी अगली दिन जॉज ने अपना सेफ देखा तो उसके बुक्स मिसिंग थे वो गहता है कैमबल पुलिस के पास चला किया है सेरेना को भी इसके बारे में पता चल किया गैलोवे का हाट तूट सकता था पर सेरेना ने उसे बचाया तो गैलोव हमेशा उसे ओन करता है और वो डेंजरस भी है एक आदमी को मारने के लिए वो आरेटी जेर में जाकर आया था सेरेना फिर उसके पास गई उसे कहा जाओ और कैमबल को मार डालो इसी के पैरलल में जोज इंडारेक्ली अपने बेटे और सर्वन का खैल रखते हुए देख सकते है उसके ओफिस में उसकी फोटो थी कुछ पैसे रखे हुए थे ये सारी जीज़े सेरेना ने देख ली वो बहुत ही जादा जेलस होगी उसने जब सर्वन को देखा तो उसे लग रहा था क्यों सेरेना पर हस रही है इसके बाद गैलोए ने कैमबल को ढूण कर मार डाला था सेरेना ने फिर उसे और एक काम दिया ये काम था सर्वन और उसके बेटे को मार डालने का राद में ओ जोज से कहती है ये में जो भी कर रही हूँ ये हमारे ले कर रही हूँ हम खुश रह पाए इसलिए हम ये सब कर रहे है राद में गैलोए और सेरेना ये जोज के बेटे को मारने के लिए कए हुए थे सर्वन उसे लेकर भाग जाती है इसे भागने में पुलिस ओफिसर हेल्प कर रहा था इस सर्वन के बेटे को हमेशा एक ओर लेडी समाल दी थी गैलोए और सेरेना उसके बास गये उसने उन्हें कुछ भी नहीं बताया इसलिए गैलोए ने उस ओर लेडी को मार डाला पुलिस ओफिसर को बात पता चले तो अगली दिन वो जॉश के बास आया जॉश को सब कुछ बता देता है जॉश ने का मेरी वाइफ इसमें इन्वाल नहीं तुम उससे बात नहीं कर सकते है उसने सेरेना को कंफरेंड किया वो कहती है मैंने सब कुछ हमारे लिए ही किया तुमने मुझे हर्ट किया है वो मार ओफिस में मैंने बेबी का फोटो देखा क्या मैं तुमारे लिए इनव नहीं थी हमारा प्यार उस बच्चे से ज़ादा इंपोर्टन्ट है बस खहता है कि बताओ मैरा बच्चा कहा है इस सब को रोक दो पर सेरेना मानती नहीं उसने कहा क्यों तुमारे जैसा है दिखता है जब तक वो चाइल जिन्दा है तब तक हम आगे नहीं बढ़ सकते ज़ॉज अपने बच्चे को बच्चाने के लिए यहाँ से जा रहा था सेरेना उसे रोक लेती है कहती है अगर तुम तुमारे बच्चे से मुझसे ज़ादा प्यार करते हो तो मुझे यही की यही मार डालो ज़ॉज गुसा होकर उसका गला दबाने लग जाता है उसे माहरी डालता पर लास मुमेंट में उसने उसे छोड़ दिया ज़ॉज डारेक्ली पुलीस के पास आया उसने कहा यह सारी मेरी बुक्स है इससे तुम हमेशा के लिए मुझे जेल में डाल सकते हो मैं सारे क्राइम के लिए कनफेज भी करूँगा सिर्म मुझे मेरे बेटे का पता दे दो मैं उसे प्रोटेक्ट करना चाहता हो शेरिफ भी इसके लिए मान गया सर्वांट और उसका बेटा यह दोनों टाउन में थे ट्रेन लेकर यहाँ से जाने वाले थे पर ट्रेन लेट हो गई इतने टाइम में गैलवे उसे ढून कर मार सकता है इसलिए जाकर वो जंगल में छूप गई जॉज भी स्टेशन पर पहुँज गया जब ट्रेन आई तो जॉज और गैलवे यह दोनों उसे ढून रहे थे वो जल्दी से इस ट्रेन पर चड़ जाती है गैलवे ने पहले उसे देख लिया वो जाकर उसे मारने वाला था तब इस जॉज उसे रोक लेता है इन दोनों में बहुत फाइट हुए जॉज ने रेजर लेकर उसका गला काट दिया वो उपने बेटे को बचा लेता है जॉज ने सरवन्ट से पूचा कि अब तुम क्या करने वाली हो मूवी के फर्स में हमने देखा था इस सरवन्ट को एक आदमी लाइक करता है तो अब वो उसी के साथ रहने वाली है इस बच्चे से भी वो बहुत प्यार करता है तो यह सब हैपी रहेंगे जॉज को अपने बेटे को जाता हुआ देख बहुत बुरा लगा जॉज ने पुलिस ओफिसर से डील की थी पर उसके पास गया नहीं उसे अभी अभी पता चला था इस जंगल में एक पैंथर आया हुआ है वो दूर जगा पर एक बेट रख देता है एक हिल की उपर से निशाना लगा रहा था थोड़ी देर में पैंथर वहाँ पर पहुँच गया उसे शूट करता है पर उसे देख नहीं पा रहा था वो वैंथर के पास गया पर पैंथर ने उस पर हमला कर दिया थोड़ी देर में जोज को धूनते वे पुलीस आया उन्होंने देखा कि पैंथर और जोज ये दोनों मर चुके है पैंथर ने जोज को मारा और जोज ने पैंथर को दूर से इस सेरेना ने गाड़ी के आवाज सुनी उसे लगा कि जॉज वापस आ चुका है पर डारिकली जॉज की डेट बोड़ी आई वो बहुत ही जादा शौक में चली गए जॉज ने उसे जो ट्रेस दिया था यह पहन लेती है जॉज के शर्ट को समेल करते हुए वो बेट पर सोई उसने सारे घर को आग लगा दिये उसी आग में जल्द कर वो सुसाइड कर लेती है अपने सेलफिशनेस के लिए इन्होंने कोई भी हत नहीं छोड़ी यह किसी को भी मार सकते थे और फाइनली जो उन्होंने किया था इसकी सजा उन्हें भूगदनी पड़ी सेरे ना भी चॉज की बिना जही नहीं सकती थी तो इसलिए उसे सुसाइड करनी पड़ी इसे के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा बहुत सारे मूवी लेकर आत रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्स्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दावने मत भूलेगा हम फेसे मिलेंगे और एगनी मूवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया